वहीं वेवव गहलोत की बहन सोनिया भी प्रचार में जुटी हैं उनसे भी शुटा ने खास बाचीत की जरा ये भी सोनिया की अपील करने में काफी जगे घूमी सब लोगों के साथ मिली और बहुत उत्सा है लोगों में सोनिया जी बच्पन से आप लोगों ने घर में भी राजितिक महाल देखा होगा लंबे वक्त से और अब तक की बात करें क्या कभी लगा था कि वैभव भी जाएंगे इसे फील्ड में क्योंकि काम भी वो कर रहे थे और अब पहली बार मौका है जब जनता ने कहा कि चुराओ लड़ना चाहिए इसलिए वो मैदान में हैं बिल्कुल वैभव हमेशा से जब बच्पन से पापा को देखते बड़ा हुआ है इतना उनमें जो कारिय शैली उनकी जो रही अशोक जी की उसको देखते वे बड़ा हुआ है उसमें वो भावना हमेशा से थी और जोदपुर कि जोत्पुर वासियों ने उसकी आवाज राहूल गांधी तक पहुंचाई दिल्ली तक पहुंचाई और उनको यहां से हमें टिकेट मिला और बस हमारा यही रहेगा कि अब वो जीत चाहें यहां से सबका सायोग उसने मिलता रहे उनको मेरे पिता जी की तरहें उसका बहुत बहुत कामला करते हैं आपके पिता की छलक आपको भाई में अब नजर आती है जिस तरह से राजनीती के और वो आगे बढ़ रहे हैं बिलकुल नजर आती है 15 साल से मैं वैबफ को देख रहे हूं काफी आक्टिव रहा है सब लोगों के साथ में काम किया है सब लोगों को सा सब्सक्राइब सन्ति चलने वाला नेता है और वही जवी नजर आती है जो पिताजी में अपके जोद्पूर से है आप जैब पले बढ़े हैं लोगों का प्यार कैसा मिल रहा है कैसे लोगों से मुलाकात हो रहे होगी कैसी प्रतिक्रिया उनकी वह बहुत जबरदस बहुत ह शांदार उन्होंने वेभव का स्वागत किया है अपने खुली बाहों से और अपने दिल में बसा के वेभव को रखा है और मैं चाहूंगी यह सब प्यार सिर्फ वोटों में तब्दील होए 29 तारिक का हमारा समय है और सभी से हाथ जोड की विनिती यही करूंगी कि वो वेभ अशो ग्यलोट की बेहन है अशो ग्यलोट जी की बेटी है और उनका कहना यह है कि हमेशा से प्यार यहां पर जन्ता का मुंख्य मंत्रि क्ली मिला और तुन और वही अक्स को अपने भाई वेभ ग्यलोट पह से both joke लव तुमार के साथ श्वैता पिशा जोड़ को